नमस्कार मित्रों, Shiv Ayurveda में आपका स्वागत है। नशा की समस्या आजकल एक ऐसी समस्या है, एक बहुत ही ख़राब समस्या है जिससे कई घर परिवार बर्बाद हो जाते हैं, लड़ाइयाँ झगड़ा हो जाती हैं, बच्चों की शिक्षा दीक्षा ठीक से नहीं हो पाती है और घर परिवार में हमेशा टेंशन लगा रहता है। कुछ लोग फांसी तक लगा लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। तो नशा एक सामाजिक बुराई है। तो नशा के लिए कुछ लोग दवाएं भी खाते हैं। एलोपैथी में दवाएं, ऐसी दवाएं आती हैं कि जैसे रोगी को बिना बताए नशा जो करता है उस व्यक्ति को बिना बताए और दवाई खिलाई जाती है तो नशा छोड़ देता है। ऐसी कई दवाइयाँ कई बार बहुत ही हानिकारक साबित हुई हैं। उल्टियाँ होती हैं उससे, कई लोग बीमार हो जाते हैं, कई लोगों की मौत भी हो जाती है। तो इस तरीके की कई दवाइयाँ हैं तो जिससे नशा तो नहीं छूटता है, लेकिन परेशानी कहीं बढ़ और जाती है। और दिनों दिन यह जो आदत जो है ये नवयुवकों में भी बढ़ती जा रही है। तो एक गंभीर समस्या है, पूरे देश के लिए समस्या है। जिस घर में बाप नशीड़ी होता है, नशा करता है, खासकर शराब का, तो वो सब कुछ बेचने लगता है। घर में कलेश रहता है, खाना नहीं बनाने देता है, खाना खाने नहीं देता है, बच्चों की शिक्षा दीक्षा का भी ध्यान रखता है, यानी सब पूरी लाइफ बर्बाद हो जाती है। कई पति ऐसे होते हैं जो शराब पीते हैं तो उनकी पत्नियां घर छोड़ के चली जाती हैं, कई समय में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे उपचार बताऊंगा जिससे नशा को आराम से छुड़ाया जा सकता है, अगर आप थोड़ा सा भी जागरूक रहें, ध्यान रहें तो। और साथ में ये भी है, चाहे उस नशा करने वाले व्यक्ति को बताओ या मत बताओ, फिर भी नशा आपका आराम से छूट जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली बात तो कुछ लोग ये कहते हैं कि मेरा नशा छूटता नहीं है, मैं छोड़ नहीं पाता हूँ, छोड़ने की तो इच्छा बहुत करता हूँ लेकिन छोड़ नहीं पाता हूँ। इसके लिए क्या होता है कि जैसे मेडिटेशन होता है, कोई लोग मेडिटेशन करते हैं, तो उसी प्रकार के सुबह सुबह थोड़ा आराम से सुखासन में बैठ जाना है, आराम से बैठ जाना है। उसके बाद दाहिने, ये दाहिनी जो है स्वर है उसको बंद कर लेना है और ये बाएं नाक से, बाएं नथुने से तेज़ी से सांस लेनी है और तेज़ी से सांस छोड़नी है। तो इससे क्या होगा, चंद्र नाड़ी सक्रिय हो जाएगी, चंद्र नाड़ी एक्टिवेट हो जाएगी। मतलब जब वो अधिक मात्रा में दाहिनी ओर से श्वास बाहर आती है और अंदर लेते हैं तो सूर्य नाड़ी चल रही होती है, और इसके विपरीत अगर बाएं तरफ से ऐसा होता है तो चंद्र नाड़ी चल रही होती है। तो इस प्रकार से जिन लोगों की सूर्य नाड़ी एक्टिवेट है, सक्रिय है, उन लोगों को अपनी चंद्र नाड़ी एक्टिवेट करनी है, सक्रिय करनी है। तो जिस इससे क्या होगा, उनकी संकल्प शक्ति मजबूत हो जाएगी, तो वो किसी भी काम को उनको आसान लगेगा, मतलब कर पाएंगे, ये चाहेंगे हम ये काम कर सकते हैं। तो नशे को भी वो ये कहेंगे हम इसको छोड़ सकते हैं, मतलब कुछ कंट्रोल खुद पे भी कर सकते हैं। ये नहीं कि मन हुआ करने का तो वो कर लिया। तो इसमें किसी भी प्रकार के नशा के लिए उपचार बता रहा हूँ मैं, चाहे बीड़ी सिगरेट गुटखा कुछ भी हुआ, तो ये एक तरीके का बीड़ी सिगरेट गुटखा ये भी स्लो पॉइजन है, इससे भी कई तरीके से, और नशा एक तरीके से समझ लीजिए आप नाश की जड़ है, ये बुद्धि को ख़राब कर देता है, सोचने समझने की क्षमता नहीं रहती है। तो चलिए बताते हैं। ज़्यादातर ध्यान एलोपैथी दवाएं की ओर जाता है, कुछ लोग आयुर्वेद दवाइयों की तरफ भी ध्यान देते हैं। तो इसमें हम बात करना चाहेंगे, एक होम्योपैथी दवाई है। इससे पहले एक कारण समझ लेते हैं कि व्यक्ति नशा करता क्यों है। जिस प्रकार शरीर के लिए विटामिन्स ज़रूरी हैं, उसी प्रकार से शरीर के लिए मिनरल्स भी ज़रूरी हैं। कई बार जब लंबी बीमारी से व्यक्ति उठता है या महिलाओं को प्रेगनेंसी पीरियड में या एक्सीडेंट हो जाने के बाद में कई डॉक्टर जो है मल्टी विटामिन और मिनरल्स के कैप्सूल या दवाएं देते हैं। तो इसी प्रकार से एक मिनरल है, एक तत्व है जिसकी कमी हो जाती है बॉडी में, उसको सल्फ़र बोलते हैं। जब इंसान के शरीर में सल्फ़र की कमी हो जाती है, जिस प्रकार से बच्चों के और अक्सर गर्भवती महिलाओं के, क्यों उसको नवजात शिशु को भी पोषण देना होता है, तो उनके शरीर में जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो बच्चे मिट्टी खाने लगते हैं, महिलाएं मिट्टी खाने लगती हैं। तो उस समय अगर उनको कैल्शियम दिया जाता है तो उनकी मिट्टी खाने की आदत छूट जाती है। इसी प्रकार से मैं बताना चाहूँगा इसमें कि सल्फ़र की कमी हो जाती है, तो अगर सल्फ़र की पूर्ति कर दी जाए बॉडी में तो वो व्यक्ति शराब आराम से छोड़ देता है, बीड़ी तम्बाकू गुटखा छोड़ देता है। तो चलिए इसमें हम सल्फ़र की पूर्ति किस प्रकार से करेंगे। एक होम्योपैथी में एक दवाई आती है सल्फ़र, जो 200 पोटेंसी की आती है, तो वो दवाई ला के एस बी एल कंपनी की सबसे अच्छी होती है, वैसे जैसी भी अवेलेबल हो आप ला सकते हो, ज़्यादा कॉस्टली दवाई नहीं है। तो वो दवाई सुबह सुबह एक बूंद, जो शराब पीता है, नशा करता है व्यक्ति, उसको एक बूंद देनी है पहले दिन, और दूसरे दिन भी सुबह अगर देते हैं तो रिजल्ट कहीं ज़्यादा अच्छे रहते हैं, और दूसरे दिन भी एक बूंद देनी है और तीसरे दिन भी एक बूंद देनी है।
इसके बाद हर सप्ते एक बूंद देनी है। तो जो व्यक्ति छोड़ना चाहेगा वो आराम से इसको ले लेगा, जीभ पर भी डायरेक्ट ले सकता है। और जो व्यक्ति नहीं छोड़ना चाहता है वो ये जानेगा कि मुझे तो पीनी पीनी है, तो वो नहीं लेना चाहेगा, तो उसको एक बूंद पानी में टपका के आप दे सकते हैं। तीन दिन लगातार एक एक बूंद, उसके बाद एक हफ्ते में एक बूंद देनी है। तो इस दवाई से रेगुलर जिस हिसाब से बता रहा हूँ उस पर देने से बड़े बड़े पियक्कड़ों की दारू छूट गई है और छूट जाती है। थोड़ा टाइम तो लगता है, एक महीने लग जाए, दो महीने लग जाए, तीन महीने लग जाए। तो दोस्तों ये वैसे बिल्कुल परफेक्ट और पूरी जानकारी है। वैसे आप ये लेने से पहले किसी होम्योपैथी डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे सल्फ़र का किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं देखा गया है, लेकिन लेनी इसी पोटेंसी में है, ज़्यादा नहीं लेनी है। सल्फ़र दो सौ नाम से आती है, होम्योपैथी की दुकान पे मिल जाएगी। तो एक तो तरीका ये हुआ, आप इस तरीके से अगर करेंगे तो व्यक्ति की शराब छूट जाएगी। थोड़ा धैर्य बना के रखें और ये दवाई दें और शराब छूट जाएगी। और उसको थोड़ा संगत से दूर रखें, उसके यार दोस्त हैं, उसकी जो मंडली होती है, महफिल होती है जहाँ पीते हैं, उससे थोड़ा दूर रखें और उसके परिवार में नज़दीकियाँ बढ़ाएँ, उसके उसको समय दें थोड़ा सब लोग। तो ये चीज़ें करने से आराम से दारू छूट जाती है। दूसरी चीज़ ये है, हम दवाई घर पर भी बना सकते हैं। वो चीज़ है जनरली घरों में यूज होती है अदरक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और उस टुकड़ों को काट के उन पर नींबू निचोड़ देना है किसी बर्तन में रख के, और नींबू निचोड़ के उस पर काला नमक भी बुरक देना है और वो फिर सुखा देना है धूप में। उसके बाद सब सही से सूख जाए फिर उसको दवाई के रूप में यूज कर सकते हैं। जब भी शराब, गुटखा, बीड़ी, तम्बाकू की जब तलब लगती है, इच्छा होती है, तो उसको मुंह में डाल के धीरे धीरे चूसना है या धीरे धीरे जिस तरीके से गुटखा चबाते हैं इस तरीके से चबाते जाना है। तो इस तरीके से भी आपकी शराब छूट जाएगी। तो इस तरीके से मेरे द्वारा बताई गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और ये वीडियो अधिक से अधिक शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। और जो है अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट वीडियो की जानकारी पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इस वीडियो में इतना ही और मिलेंगे इसी तरीके की और वीडियो के साथ में अगली वीडियो में। Thank you.